This demonstration is in continuation of the previous demonstration जिसमें हम D S C P version four को राउटर के ऊपर कॉन्फ़िगर कर रहे थे। हमने टोपोलॉजी बना ली है, उसको हमने टोपोलॉजी को कनेक्ट भी कर दिया है और उसमें मशीन्स को, नेटवर्किंग डिवाइसेस को एड्रेस टेबल को देखते हुए हमने कॉन्फ़िगर भी कर लिया है। अब हम इस डिमॉन्स्ट्रेशन के अंदर हम D S C P server configure करेंगे राउटर के ऊपर और हम D S C P relay agent को कॉन्फ़िगर करेंगे। सो, हमने टोपोलॉजी बना के कॉन्फ़िगर कर ली थी। अब हम जो है पीसीज को पीसीज में हम उनकी सेटिंग्स को सेट करते हैं और डीएचसीपी करते हैं। देखें पीसी ए पे मैंने क्लिक किया, इसकी कॉन्फ़िग टैग में गया और मैंने यहाँ स्टैटिक असाइनमेंट नहीं की, मैंने डीएचसीपी को सिलेक्ट कर दिया कि आईपी एड्रेस उसको डीएचसीपी के थ्रू मिलेगा। सिमिलरली पीसीबी को भी ऐसी करूंगा मैं, डीएचसीपी सेटिंग उसकी सेट कर दूंगा। ऑलराइट, अब हम जो है डीएचसीपी कॉन्फ़िगर करते हैं राउटर के ऊपर, राइट। और उससे पहले हम जो है राउटिंग प्रोटोकॉल को कॉन्फ़िगर कर लेते हैं। आर वन के ऊपर हम E I G R P routing protocol जो है उसे कॉन्फ़िगर करते हैं। राउटर E I G R P और प्रोसेस I D one, right. और इसमें बता देंगे कि किन किन नेटवर्क के ऊपर उसने ये प्रोटोकॉल चलानी है। तो कमांड होती है नेटवर्क, आगे आप नेटवर्क बताते हैं 192.168.0.0 और फिर आप उसका वाइल्ड कार्ड मास्क बताते हैं 255। ऑलराइट, सिमिलरली जो है दूसरे इंटरफेस के ऊपर भी हम चलाएंगे ये राउटिंग प्रोटोकॉल 1.0 के ऊपर और इसका भी यही वाइल्ड कार्ड मास्क है। सिमिलरली हम जो है थर्ड इंटरफेस के ऊपर सीरियल वाला जो है टू डॉट टू फिफ्टी टू और उसका जो वाइल्ड कार्ड मास्क है वो थ्री है। ऑलराइट, और हम ऑटो समरी को ऑफ कर देते हैं। तो आर वन के तो ऊपर हमने ये अपनी E I G R P configure कर ली है। सिमिलरली हम आर टू के ऊपर जो है अब करते हैं configure E I G R P router E I G R P process I D one और अब आप इसमें जो है असाइन कर दें नेटवर्क और वाइल्ड कार्ड मास्क।
और फिर एक कमांड एग्जीक्यूट करते हैं रीडिस्ट्रीब्यूट स्टैटिक की और एग्जिट। अब इसके अलावा जो है डिफ़ॉल्ट जो राउट है वो भी हम कॉन्फ़िगर कर देते हैं इसके ऊपर R2 के ऊपर, ताकि वो ISP के जो है ना वो उसका राउट देंगे हम R2 से ISP का हम राउट राउट देंगे as a default route. So IP route all zeros, subnet mask से भी ऑल जीरोस, राइट। और फिर आप जो है अपने नेक्स्ट हॉप इंटरफेस का बताएंगे which is two zero nine dot one sixty five dot dot two hundred dot two twenty six. तो ये आपने डिफ़ॉल्ट राउट जो है वो दिया, इसमें IP route zero dot zero dot zero one sixty five is this router two twenty five. Alright, so we are done with this. इसके अलावा अब हम जो है ISP router के ऊपर एक समरी राउट कॉन्फ़िगर करेंगे। ISP router के ऊपर जाएंगे और एक समरी राउट कॉन्फ़िगर करेंगे, और ये जो समरी राउट है ये स्टैटिक राउट हम कॉन्फ़िगर करेंगे ISP के ऊपर, ताकि वो जो R1 और R2 routers के जो नेटवर्क्स हैं वहाँ तक रीच कर पाए। ऑलराइट, सो हम इसमें जाएंगे और हम लिखेंगे एक एक summary static route IP route, right, और uh, जो है one ninety two dot one sixty eight dot zero dot zero. अब ये समरी राउट है हमारा जो कि जो कि ज़ीरो डॉट वन को भी कॉन्फ़िगर कर रहा है और वन डॉट ज़ीरो को भी जो है रीच कर रहा है, समराइज कर रहा है। Two fifty two dot zero, right. और फिर एग्जिट इंटरफेस का जो है हमारा नेक्स्ट हॉप इंटरफेस उसका हम एड्रेस देंगे two zero nine dot one sixty five dot two hundred dot two twenty six. ये नेक्स्ट हॉप इंटरफेस का एड्रेस दे दिया हमने, इसको जो है कॉन्फ़िगर कर लिया, समराइज कर लिया राउट को। सो, अब जो है अब हमारी अब हम कॉन्फ़िगर करेंगे DHCP server को। जो है उसके लिए हमें पता है स्टेप्स क्या हैं। पहले आप एड्रेस पूल बता बनाते हैं जो है, और हर लैन के लिए जो R1 का लैन है उसके लिए हम एक एड्रेस पूल बनाएंगे DHCP का। क्योंकि हम कॉन्फ़िगर करें DHCP server R2 के ऊपर, तो हम R1 के जो दोनों लैन्स हैं उनका एड्रेस पूल बनाएंगे हम R2 के ऊपर, और फिर जो है हम उसके बाद जो है कॉन्फ़िगर करेंगे उन एड्रेस पूल को, और फिर जो है हम असाइन करेंगे। सो so, अब हम बनाते हैं जो है R2 में जाते हैं, राउटर R2 में, और इस पर कॉन्फ़िगर करते हैं हम।
एड्रेस पूल बनाते हैं सबसे पहले, राइट, आईपी डीएचसीपी, और एक्सक्लूडेड हम बताएंगे कौन कौन से आई जो आईपी एड्रेस रेंज है वो हमने एक्सक्लूड करनी है, एक्सक्लूडेड एड्रेस, और वो पहले जो नाइन है आईपी एड्रेसेस वो हम एक्सक्लूड कर रहे हैं क्योंकि वो नॉर्मली आप असाइन करते हैं मशीन्स को। आप दस, ग्यारह, बारह जितने भी आईपी एड्रेसेस हैं आपको वो आप एक्सक्लूड कर सकते हैं। तो यहाँ मैं वो रेंज बता रहा हूँ ज़ीरो डॉट नाइन। ऑलराइट, सिमिलरली जो दूसरा नेटवर्क है उसकी भी एक्सक्लूड करते हैं, वन डॉट ज़ीरो वाला, वन डॉट वन से लेकर वन डॉट नाइन तक। ऑलराइट, सो अब हम एक पूल क्रिएट करते हैं, I P D H C P pool, उसका नाम रखते हैं आर वन जी वन, राइट। और फिर हम उस पर नेटवर्क बताते हैं जो हमने वो एड्रेस रेंज बता रहे हैं जो अवेलेबल होंगी, one ninety two dot one sixty eight dot one dot zero और उसका सबनेट मास्क डॉट ज़ीरो। ऑलराइट, और इसमें डिफ़ॉल्ट राउट राउटर बताएंगे, डिफ़ॉल्ट राउटर कौन सा होगा, which is the interface of this router, one ninety two dot one sixty eight dot one dot one. Alright, so जो है इसके बाद हम जो है एग्जिट करते हैं और फिर हम जो है नेक्स्ट अपना पूल बनाते हैं, which is I P D H I P D H P pool R one G zero. Alright, gigabit ethernet zero interface से जो कनेक्टेड हमारा लैन उसका है, इसको हम नेटवर्क देते हैं one ninety two one sixty eight dot zero dot zero और वो सबनेट मास्क, राइट। और इसको जो डिफ़ॉल्ट राउट देना है हमने राउटर वो डॉट ज़ीरो डॉट वन देना है। ऑलराइट, सो ये हमने डीएचसीपी कॉन्फ़िगर कर लिया आर टू में, राइट। सो इसी तरह अब हम जो है चेक करते हैं जो है आर वन पे हम अपनी जो है अब इसको अगर मैं यहाँ जाऊँ पी सी ए में, इसमें मैं अगर जाता हूँ डेस्कटॉप के ऊपर कमांड प्रॉम्प्ट के ऊपर और मैं लिखता हूँ I P config forward slash all, तो ये देखिए इसने मुझे अभी तक आईपी एड्रेस डिफ़ॉल्ट गेटवे वगैरह असाइन नहीं किया हुआ। उसकी वजह ये है कि अभी जो आर टू है वहाँ मैंने डीएचसीपी सर्वर रखा हुआ है, लेकिन आर वन जो है उसको एज ए रिले एजेंट मुझे कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा ताकि जो इन्फॉर्मेशन जो यहाँ से जो ब्रॉडकास्ट मैसेजेस हैं वो इस अगले जो नेटवर्क है राउटर उनको फॉरवर्ड कर सके। तो हमने ये पढ़ा था कि उसके लिए मुझे एज ए रिले एजेंट जो है राउटर को बनाना पड़ेगा। सो नेक्स्ट मॉड्यूल के अंदर हम राउटर को आर आर वन पे एज आर वन को हम एज ए रिले एजेंट बनाएंगे डीएचसीपी का, ताकि ये जो इन्फॉर्मेशन है DHCP की ब्रॉडकास्ट मैसेजेस R1 forward कर सके अपने जो है R2 राउटर को, जहां हमने एक्चुअल DHCP सर्वर कॉन्फ़िगर किया हुआ है।